रानी बेटा, दादाजी का खाना बन गया है, उन्हें खाना परोस दो।
बेटी, अभी रहने दो। तुम्हारे पिताजी आ जाएँ तो साथ बैठकर खाना खाएँगे।
जी दादाजी। माँ, ओ माँ, मुझे बहुत भूख लग रही है।
राजू, इधर आओ।
जी दादाजी।
राजू, तुम अभी खेल कर आए हो तो पहले अपने हाथ साबुन से धोकर आओ।
पर दादाजी, मेरे हाथ तो साफ है। भाई, तुम अभी खेल कर आए हो और तुम्हारे हाथ में मिट्टी लगी है, इससे गंदगी हमारे पेट में चली जाती है और हम बीमार भी हो सकते हैं, इसलिए दादाजी तुम्हें हाथ धोने को कह रहे हैं।
शाबाश रानी, यह तुम्हें किसने बताया?
दादाजी, ये हमारी मैडम ने आज ही बताया था। के साथ ही भोजन संबंधी और भी अच्छी आदतों के बारे में बताया है। कि और तुम्हारी मैडम ने क्या बताया? हाँ तो सुनो, हमारी मैडम ने बताया हमें पर्याप्त भोजन करना चाहिए। भोजन से शरीर को ऊर्जा मिलती है और भोजन को अच्छी तरह से चबा चबा कर करना चाहिए। दादाजी, ये पर्याप्त भोजन क्या होता है?
हाँ तो मेरे प्यारे बच्चों, जैसे हमारी गुड़िया है, वह कुछ नहीं खाती है, लेकिन माँ का दूध पीती है, तो उसके लिए माँ का दूध ही पर्याप्त है। उसमें उसे सभी आवश्यक पौष्टिक तत्व मिल जाते हैं। उसी तरह जैसे मैं बुजुर्ग हूँ तो मुझे भूख कम लगती है, मेरी पाचन शक्ति कमजोर हो गई है, तो मैं हल्का भोजन ही खा सकता हूँ।
हाँ, अब तुम्हारी बात करें तो तुम्हारी लंबाई और शरीर बढ़ रहा है, खेल कूद भी करते हो तो तुम्हें अधिक ऊर्जा की जरूरत रहती है और उस अनुसार भोजन चाहिए। इस प्रकार उम्र और कार्य के अनुसार व्यक्ति को अलग-अलग प्रकार के भोजन की आवश्यकता रहती है।
रानी, और क्या बताया तुम्हारी मैडम ने?
जी दादाजी, और बताया कि हमें बड़े बड़े निवाले मुंह में नहीं डालने चाहिए, जल्दी जल्दी नहीं खाना चाहिए, भोजन को अच्छी तरह से चबा चबा कर ही खाना चाहिए। और हाँ, हमें खाना खाते हुए बोलना नहीं चाहिए। क्यों दीदी? खाना खाते हुए बोलने से कई बार खाना हमारे गले में फंस जाता है।
और हाँ बच्चों, भोजन संबंधी एक और अच्छी आदत का ध्यान रखना चाहिए, और वो है हमें भोजन जूठा नहीं छोड़ना चाहिए। अगर कोई भोजन जूठा छोड़ता है तो भोजन का दुरुपयोग होता है, इसलिए हमें इसे रोकना चाहिए।
दादाजी एक मैं बताऊं?
हाँ बताओ बेटा।
दादाजी खाने के बाद हाथ धोना और कुल्ला करना चाहिए।
अरे वाह राजू, लगता है तुम्हें तो सब समझ में आ गया।
हाँ दादाजी, अब तो मैं रोज खाना खाने के पहले साबुन से हाथ धोऊंगा, पर्याप्त भोजन करूंगा, खाना छोटे छोटे निवाले लेकर और खूब चबा चबा कर खाऊंगा। और दादाजी मेरी थाली में उतना ही खाना लूंगा जितना मुझे खाना है, खाना जूठा नहीं छोड़ूंगा। और खाना खाने के बाद हाथ धोकर कुल्ला भी करूंगा।
अच्छा बच्चों, अब कॉपी और पेन निकालिए और इस एक्टिविटी को झटपट से कर दीजिए। एक्टिविटी है, यदि आपकी मम्मी आपके नाना जी के वहाँ गई है और एक दिन अपने परिवार के लिए आपको खाना बनवाना है, तो आप क्या-क्या बनवाएंगे? चलो बच्चों, आप ये गतिविधि कीजिए, हम फिर मिलते हैं।